हम गरीबों को मौके अरक्षण वे रोजगार देने के प्रती कटी बद हैं परदेश के युवा मोदी जी से मूलभूत सवाल पूछ रहे हैं कि रोजगार मिलेंगे कब दस करोड रोजगार दो करोड रोजगार प्रती वर्ष की दर से पैदा होंगे कब 24 लाख भारत सरकार के खाली पद भरेंगे कब 2018 में जाने वाली एक करोड दस लाख नौकरियां उनकी भरपाई होगी कब नोट बंदि और गबर सिंग टैक्स से गए दो करोड रोजगार का नुकसान भरेंगे कब बगेर नौकरियों के नौकरियों में आरक्षन कहीं जुमला बन करना रह जाए इस बात के लिए भी आगाह करना हम अपनी जुम्मेवारी मानते हैं गरीबों के हक में उठाए गए हर कदम का हम समर्थन करेंगे परदेश के युवाओं की और से ये सवाल अवश्य पूछेंगे रोजगार में आरक्षन तो दीजिये पर रोजगार कब देंगे मूलभूत सवाल ये है इसका निरने मोधी जी और मोधी सरकार को देना है एक निरने सामने आया है गरीबों को अरक्षन देने का और मैं याद दिलाओं दो हजार दस ग्यारा में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार ने आर्थिक तोर से गरीबों के लिए कमिशन का गठन किया था उसकी रिपोर्ट जो आई थी उसमें भी दस परतीशत आरक्षन का प्रावधान आया था उस रिपोर्ट के आधार पर जाते जाते जब सौ दिन मोदी जी की सरकार के बचे हैं तो उन्होंने ये निर्णे लिया है हलांकि देश के युवाउन को रोजगार के अभाव में उनकी मनशा पर शंका है प्रन्तु हम आज भी ये कहेंगे कि हम साकारात्मक तरीके से गरीबों के लिए मौके अरक्षन रोजगार और सिक्षा के पक्ष धर हैं और हर ऐसे कदम का समर्थन करेंगे उसके कानूनी और समीधानिक पहलों की जाच करना सरकार की जुम्मवारी है ये जबाब सरकार को देना चाहिए on the heat on Rafale has not been caused by the Congress party this is the heat of modiji's corruption that is coming uh to theulle day by day by unravelling of mysteries of Rafale which prove that the stench of corruption lies deeper and deeper going right to the very top Prime Minister Modi who came to power with the promise of na khaunga na khaane doonga will be held accountable by people of India on the corruption plank and there is no way that he can escape accountability or responsibility on the Rafale scam and there is no subject to I spy that you have a question what I do can you tell me about any subject we have the question that he of course is no subject प्रेख निकाल सकता है कम जदा पड़ सकता हैं हमने बड़े सीधे तोर से सफ़ तोर से साफ गोई से इमानदारी से कहा हमारा भारतिय जंता पार्टी से राजनितिक विरोध हो सकता है उनको हमसे व्यक्तिकत दुश्मन ही हो सकती है प्रंटू देश के गरीबों के उत्थान और प्रगती को लेकर हम अपने हर राजनितिक विरोधी के साथ भी खड़े होंगे ये हमारा अटूट निर्ने है कॉंग्रेस अध्यक श्राहूल गांदी जी का और कॉंग्रेस पार्टी का जब देश के गरीबों की मदद की बात आएगी देश के उन गरीबों को जिनको मौक नहीं है उनके लिए सिक्षा और रोजगार की बात आएगी तो हम हमारे गोर से गोर विरोधी के साथ भी खड़े होकर गरीब के साथ खड़े होंगे ये हमारा निर्ने है अलकम्ट्री यूसुफ जी एक और मित्र ने भी यही प्रशन पूछा जब अदालत ने कोई निर्ने जब सरकार ने कोई निर्ने किया है तो उन्होंने सभी कानूनी और समीधानिक पहलूओं की जाच की होगी भारती राश्ट्रिय कॉंग्रेस का ये मानना है कि आर्थिक तोर से जो गरीब लोग हैं उनके बेटे और बेटियों को सिक्षा और रोजगार में हिस्सेदारी मिलनी चाहिए ये मुलभूत प्रशन है आर्थिक तोर से गरीब व्यक्ति उसकी जाती धरम समुदाए शेत्र कोई भी हो और वो देश के किसी भी हिस्से से आता हो हमारा ये मानना है कि उसके बेटे और बेटी को भी मौका मिलना चाहिए और इसलिए बगेर आलोचना के बगेर मीनमेह के हम हर उस कदम का समर्थन करेंगे सहयोग करेंगे क्योंकि हमारी ये कटी बदता है कि देश में जो आर्थिक तोर से गरीब हैं उनको भी समाज के संसाधनों में हिस्सा मिले आदर्णी मित्र में उझे लगता है कि मेरे इस टिपनी और पूरे बयान के बाद ये प्रशन में कोई शक्षभा की गुंजाईश रही ही नहीं जाती मैं फिर दोहराता हूँ आर्थिक तोर से जो गरीब यक्ती है उसके बेटे और बेटी को सिक्षा और रोजगार के अंदर अधिकार मिले इसके बारे में हर कदम का हम सहयोग करेंगे चार साल आठ महीने के बाद जब सरकार के सो दिन बचे हैं तब मोदी जी यकायक लेकर आए हैं फिर भी हमारा ये मानना है नौकरियों में अरक्षन दीजिए परन्तु युवा ये भी पूछ रहे हैं के नौकरियां कब देंगे ये भी एक महतपूर्ण मूलभूत इससे जुड़ा प्रशन है जिसका जवाब प्रधान मंत्री जी को सादर अनुरोध है के देना चाहिए आज क्योंकि एक विशेश विशे है मैं गुस्ताकी करूँगा मैं वैसे अक्सर आपके हर प्रशन को लेता हूँ आज मेरा सादर अनुरोध है कि आज मैं उसको आज की पत्रकार वारता को यहीं तक सीमित रखूँगा धन्यवाद